बाजार में आया डेल लाग का बकरा, बकरीद पर बढ़ गई इस बकरे की मांग खरिदार ने लगाई एक लाग दस हजार कीमत, वैपारी डेल लाग से कम कीमत पर बेचने को नहीं हुआ तयार बकरे को देखने पहुचने लगी भीड, किसी ने लगाई एक लाग कीमत कोई सवा लाग तक गया बकरा देख लोगों ने कहा, 11 लाग का विकेगा बकरा, बकरीद से पहले बकरे की हाई डिमांड बाजार में आया डिर्ट लाग का बकरा, देखने की मज गई होड, बकरे की हाई डिमांड को देखते हुए वैपारी ने लगा दी बकरे की डिर्ट लाग कीमत बकरीद आने वाली है जिसके लिए जमकर बकरे की खरीदारी चल रही है सब भी अपने रेंज के अनुसार बकरा खरीद रहे हैं यहां बकरे की रेंज है एक लाग पचास हजार राज़ार में जब डेल लाग का बकरा आया तो देखने वाले भी हैरान रहे गए लंबा चोड़ा हटा कटा बकरा देखने में लाजबाब और कीमत भी लाजबाब बकरे की कीमत लगाई गई है एक लाग पचास हजार रुपी इस बकरे के खरीदार कम और देखने वाले अधिका रहे हैं बकरा वैपारी का कहना है कि उन्होंने इस बकरे को घर में पाला पोसा है अन्य बकरियों और बकरों की तरह ये भी अनाच खाता है डिर साल का ये बकरा राची के बजार में लाया गया है इस जैसे बकरा पूरे बजार में दूसरा नहीं मिलेगा वैपारी का दावा है कि इस बकरे का जोड़ी आप ढूंड नहीं सकते इसलिए भी ये बकरा खास है तबी कीमत लगाई गई है एक लाग पचास हजा रुपय वैपारी का कहना है एक खरीदार आया भी उसने बकरे की कीमत एक लाग दस हजा रुपय लगाई पर हमने उन्हें नहीं दिया जब सवाल किया गया आप कितने तक में बकरे को बेचेंगे तो बैपारी का कहना था हम कम से कम इस बकरे के लिए एक लाग पचास हजार रुपिय लेंगे उससे कम में बकरे को नहीं बेचेंगे वहीं बाजार में उपस्थित लोगोंने कहा, बकरा वाकाई सांदार और तंद्रूस्त है, वो भी बकरीत के मौके पर ये बाजार में है, ऐसे में इसके लिए लोग 11,00,00, 21,00,00 रुपिय भी देने के लिए तैयार हो जाएंगे, जबकि कaż हम बकरे को सिर्फ देखने आए है बकरे की कीमत अधिक लगाई गई है आम तोर पर बकरीत के मौके पर बकरों की कीमत बढ़ जाती है मुस्लिम समुदाय के स्पर्व में लाखों लाख के बकरे बिखते हैं कीमत भी अच्छी ली जाती है देश भर में हजारों में बकरे बिख रहे हैं में भी बकरे की कीमत हाई दिखी। बतातें इस बार बकरी 17 जून को मनाई जा रही है। समय पे इसलिए उसका दाम होगा है वह बक्ड़े का दाम है वह भी नहीं होगा है। बचाटर कर दिनका जागा? हम